नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का सरकारी टोडे नियोज के ओफीशल एडूब चलन में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC GD भरती 2021 के फीजिकल टेस्ट के बारे में जी हाँ दोस्तों आपको बता दें कि फीजिकल टेस्ट के लिए एड्मिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं और यहाँ पर सबसे महत्पुन बार कि दोस्तों अगर अभी तक आपने फीजिकल टेस्ट की तैयारी नहीं किये हैं तो आज का यह वीडियो अन तक जरू दिएगा हम आपको बताएंगे कैसे आप अपना फीजिकल टेस्ट पास कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं SST-GD में सेलेक्शन पाना तो आज का यह वीडियो आप सभी केंडियेट्स के लिए होने वाला है वीडियो को लास तक जरू दिएगा और आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों में ज़्यादा स्यादा शेयर करें लोजनाशी परकान नई भरतियों की जानकारी के लिए चैलेंग को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरू दबाएगा तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GT भरती 2021 के फीजिकल टेस्ट के बारे में जिसका एडिमेट कार्ड चारी हो चुका है दोस्तों फीजिकल टेस्ट में केवल आपकी दोड़ होगी तो दोड़ की आपको तैयारी करनी होगी आपको बिल्कुल जान डालनी है जिहां दोस्तों काफी सारे केंडियेट्स ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक अपनी तैयारिया शुरू नहीं की है फीजिकल टेस्ट की तो मैं उन सभी अभ्यारतियों को कहना चाहता हूँ कि दोस्तों फीजिकल टेस्ट को पास करना आप सभी के लिए ना मुम्किन है क्योंकि दोस्तों यहां पर आपकी तैयारी अगर अच्छी होगी तो आपका सेलेक्शन होना पोजिटिव है क्योंकि यहां पर अगर आपकी तैयारी है तो आप यह जो भरती है पासकते है दोस्तों आपका सेलेक्शन हो सकता है इजी वे में अगर आपका फीजिकल टेस्ट तैयार है तो आपकी यहाँ पर किवल दोड होगी दोड के बाद आपका medical test लिया जाएगा तो अगर आपकी दोड की तयारी है और अगर आपको लगता है कि आप medical में भी बिल्कुल फीट है तो आप यह मान के चलिए कि 100% आपको यह नोकरी मिल सकती है वहीं दोस्तों आपको बता दें कि physical test में आपकी जो डोड होगी वह आपकी ground पे नहीं होगी road पर होगी यानि कि किसी भी road पर आपकी यह डोड हो सकती है, ground के भार हो सकती है या कहीं पर भी हो सकती है या फिर dharma road पे या cement road पे हो सकती है देकिन आप यह मान के चलिए आपकी ground पे नहीं होगी तो आपको उसी के according तयारी करनी है ground में जो grip होती है वो road के मुकाबले अलग होती है यानि कि grip जो होती ground में काफी अच्छी बनती है लेकि रोड पे जो Griep होती है वो काफी अच्छी नहीं बनती है जिसकी वेज़से काफी सरे Candi Aids की जो तयारिया है वोहाँ पर फेल हो जाती है है वहीं दोस्तो गर्मी भी काफी तेज चल रही है जिसके चलते यहाँ पर काफी Candi Aids है निराश हो सकते हैं वहाँ पर उनका selection भी होना मुश्किल हो सकता है क्योंकि गर्मी के कारण जो है यहाँ पर उनकी फिजिकली जो तैयारी है वो फेल हो सकती है तो दोस्तो अभी भी आपके पास कुछ समय बचा है अगर अभी तक आपने तैयारया नहीं किये है तो आज से तैयारया शुरू कर दें और अगर आप तयारया कर रहे हैं तो अपने तैयारयों में ओर जान डाल दे क्योंकि आपके पास में यह बहुत ही अच्छा शांदर मुका है फाइनली आपके पास में कुछी समय बचा है अगर आप चाहते हैं SSC GD में भरती पाना तो आज से अपनी तयारों में लग जाए कट ओफ भी जारी हो रही है जल से जल और यहाँ पर फिजिकल टेस्ट के बाद में आप यह मान के चलिएगा कि आपका सेलेक्शन ते है क्योंकि अगर आपका मेडिकल फिट है तो आप ये नोकरी पा सकते हैं ये थी आज की नई अपडेट वीडियो उच्छा लागा तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब जोड़ कीजिएगा जहिंचे भारत